Pehli Baar जब मैं यूरोप गई थी ना, तो ये सूप उधर पिया था और इटली में ये सूप पीने के बाद मुझे इतना अच्छा लगा, तो मैं पूछी ये किस चीज़ का सूप है, सुन के मैं हैरान हो गई। आप लोग भी हैरान हो जाओगे। देखो ये कद्दू या भोपला जो भी कहते हो, पंपकिन सूप है। इतना टेस्टी है कि क्या बताऊं। एक बार घर पे ज़रूर बना के देखिए। अच्छा, मैं किचन में हूँ, मतलब देख के समझ गए कि झिनुक भी रहना ही है, झिनुक को ऐसे है। एनीवे, आप स्लाइस करके ये भोपला को काट लीजिए। और प्याज, एक पूरा प्याज लिया मैंने, उसको भी ऐसे स्लाइस में काट लिया और तीन चार क्लोव मैंने गार्लिक कर लिया, लहसुन। अब गैस में एक छोटा सा कढ़ाई लिया मैंने, उसमें ऑलिव ऑयल आप दे सकते हो, मैं बटर से बना रही हूँ। तो इसमें एक्चुअली कुछ करना नहीं है, बहुत सिंपल प्रिपरेशन है, पर बहुत टेस्टी एक चीज़ है, आप ज़रूर बनाइए। तो पहले थोड़ा सा लहसुन डाल के इसको हिला लीजिएगा, फिर उसमें जो प्याज हमने काटे हैं उसको दे देंगे और जस्ट थोड़ा सा भून लेना है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा कुछ कुक करना है, हल्का सा जस्ट भून लेना है। पर ये जो मैं बना रही हूँ ना, ये भोपला का कलर उतना अच्छा नहीं है। यूरोप में ना भोपला एकदम ब्राइट ऑरेंज कलर का मिलता है, तो वो सब देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। हमारे यहाँ भी मिलता है ऑरेंज कलर का, अगर ऑरेंज मिले तो उससे बनाएंगे तो लुक वाइज थोड़ा और अच्छा होगा, पर टेस्ट वाइज तो ये भी बहुत अच्छा है। देखिए थोड़ा सा प्याज होने के बाद उसमें भोपला देना है और फिर अच्छे से थोड़ी देर तक, एक दो मिनट तक जस्ट उसको मिक्स करना है और हल्का सा भून लेना है। फिर उसमें थोड़ा नमक देना है और थोड़ा ब्लैक पेपर पाउडर दिया। ये दो चीज़ दे के बस हो गया, उसके बाद और कुछ करना ही नहीं है, बहुत ही सिंपल है। देखिए थोड़ा सा नमक देना है और फिर ब्लैक पेपर पाउडर, बाद में ब्लैक पेपर पाउडर फिर से देना है, बट अभी फिर भी थोड़ा सा देने से टेस्ट अच्छा होता है। फिर इसमें पानी डाल देंगे और ढक के रख देंगे, क्योंकि ये एकदम सॉफ्ट होना है बस। और कुछ बनाने का मतलब कुछ ऐसा नहीं कि बहुत कुछ मसाला चाहिए, बहुत टाइम लगेगा, एकदम क्विक झटपट बनने वाला एक सूप है और इतना टेस्टी है कि मैं क्या बताऊं। बस अभी इसको ढक के रख देंगे, थोड़ा सा उबल आ जाए और खोल के एक बार चेक कर लीजिएगा कि ये नरम हो गया, उतना ही काफ़ी है। फिर गैस बंद कर दीजिए।
उसके बाद एक ही काम है, मिक्सी में लेना है और इसको थोड़ा सा ब्लेंड कर लेना है, क्योंकि ऑलरेडी ये सॉफ्ट हो गया है तो मिक्सी में भी जस्ट कुछ सेकेंड घुमा लेंगे तो हो जाएगा। तो अभी मैं मिक्सी में डाल रही हूँ। एक्चुअली जैसे मैंने कहा कि ये कलर ना थोड़ा सा डल लग रहा है बिकॉज़ भोपला का कलर उतना ब्राइट नहीं है, थोड़ा येलो कलर का भोपला है मेरा। अगर ऑरेंज होगा तो और अच्छा लगेगा। बस हो गया। अभी देखिए मैंने एक कटोरी में डाल दिया और इसके बाद ऊपर से ना इसमें थोड़ा सा फ्रेश क्रीम डाल देंगे। मैं एक्चुअली कोशिश कर रही थी कि थोड़ा सा डिज़ाइन बनाऊं, पर कुछ खास कर नहीं पाई, तो सिंपल सा ही मैंने कर दिया कि आप लोगों को दिखाना है सोच के ना, मैंने सोचा थोड़ा सा कुछ बनाती हूँ, पर बहुत अच्छे से कुछ कर नहीं पाई, तो एकदम सिंपल है। पर ये डिज़ाइन ज़रूरी नहीं है, ये तो मैं आप लोगों के लिए बनाने का कोशिश कर रही थी। पर फ्रेश क्रीम ज़रूर डालिएगा और उसमें थोड़ा सा ऊपर से और ब्लैक पेपर डाल दीजिएगा। और सॉल्ट तो डेफिनेटली आप अपना अपना टेस्ट के हिसाब से डालिएगा, पर इतना टेस्टी बनता है, बिलीव मी, एक बार ज़रूर घर पे ये बनाइए, टेस्ट करिए और आई एम श्योर कि आप सब लोग मुझे थैंक यू बोलेंगे। तो ज़रूर बना के ये सूप पी के फिर मुझे बताइए कि कैसा लगा। दिखने में सिंपल, बनाने में सिंपल, पर बहुत टेस्टी है।